नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RAMENDRA SINGH CHAUHAN। धर्म दर्शन देव दर्शन। जी हां, धर्म दर्शन देव दर्शन की इस यात्रा में आज चलते हैं उड़ीसा। जी हां, पुरी यानी भगवान जगन्नाथ जी का धाम, जगन्नाथ धाम, जगन्नाथ जी के दर्शन करते हैं। जी हां, धर्म दर्शन देव दर्शन में हम आपको देवी देवताओं के दर्शन कराते हैं, पुण्य हासिल करते हैं, धर्म के बारे में, देवताओं के बारे में जानकारी करते हैं और उनके दर्शन कर पुण्य लाभ हासिल करते हैं। भगवान जगन्नाथ जी का यह दुनिया में प्रसिद्ध मंदिर है, यानी दुनिया भर में इस स्थान की ख्याति है। भगवान जगन्नाथ यहाँ बलभद्र और भगिनी सुभद्रा के साथ प्रवास करते हैं, निवास करते हैं। यानी यूं कहें कि भगवान जगन्नाथ का यह स्थान बलभद्र और सुभद्रा जी का भी स्थान है। जगन्नाथ मंदिर दुनिया भर में आस्था का केंद्र है, विश्वास का केंद्र है, श्रद्धा का केंद्र है। हिन्दुओं की आस्था, विश्वास एवं श्रद्धा का केंद्र भगवान जगन्नाथ मंदिर श्री कृष्ण जी को समर्पित है। उड़ीसा के पुरी में स्थित भगवान जगन्नाथ मंदिर की ख्याति विश्व में है, दुनिया में है। उड़ीसा को खास तौर से, या यूं कहें कि पुरी को खास तौर से भगवान जगन्नाथ जी के लिए जाना जाता है। पुरी और भगवान जगन्नाथ जी एक दूसरे के पर्याय माने जाते हैं दुनिया में। भगवान जगन्नाथ जी का आशय यहाँ पुरी से हो जाता है कि भगवान जगन्नाथ जी का जब स्मरण करते हैं, उनका नाम लेते हैं, तो हमारे जहन में, हमारे दिलो दिमाग में उड़ीसा का पुरी सामने आता है। वैष्णव संप्रदाय का यह मंदिर भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण का स्थान माना जाता है। इस मंदिर की रथ यात्रा विश्व प्रसिद्ध है।
दुनिया भर में ख्याति है। मंदिर में मुख्यतः भगवान जगन्नाथ, बलभद्र एवं भगिनी सुभद्रा की सुंदर प्रतिमाएँ हैं। रथ यात्रा में देवत्रय भव्य दिव्य रथ में निकलते हैं। मध्यकाल से ही यह उत्सव भव्यता, दिव्यता के साथ मनाया जाता है और दुनिया भर के श्रद्धालु, पर्यटक, आस्थावान व्यक्ति यहाँ आते हैं और इस रथ यात्रा में लाखों लाख लोगों की, लाखों श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ती है। यह रथ यात्रा दुनिया में अपने आप में अद्वितीय है और दुनिया की सबसे विशाल धार्मिक रथ यात्रा मानी जाती है। वैष्णव पंथ पंथ के संस्थापक चैतन्य प्रभु कई वर्षों तक पुरी में रहे। यह भव्य दिव्य मंदिर वैष्णव संप्रदाय एवं संत रामानंद से ताल्लुक रखता है। मंदिर के शिखर पर चक्र एवं ध्वज विद्यमान है। यह चक्र सुदर्शन चक्र का प्रतीक है, जबकि ध्वज भगवान जगन्नाथ जी का प्रतीक है। विशेषज्ञों की माने तो कलिंग राजा अनन्त वर्मन चोडगंग देव ने इस मंदिर का निर्माण प्रारंभ कराया था। ओडिशा के शासक अनंग भीमदेव ने इस मंदिर को ग्यारह में अंतिम रूप दिया। किवदंती है कि भगवान जगन्नाथ जी की इंद्र नील या नीलमणि निर्मित मूल मूर्ति एक वृक्ष के नीचे मिली थी। मालवा नरेश इंद्र द्युम्न को स्वप्न में यह मूर्ति दिखाई दी थी। नरेश ने घोर तपस्या या यूँ कहें कि नरेश के घोर तपस्या के उपरांत यह हासिल हो सकी। भगवान विष्णु की इच्छा अनुसार मूर्ति को लकड़ी से गढ़ा गया। राजा को भगवान विष्णु एवं विश्वकर्मा बढ़ई एवं मूर्तिकार के रूप में मिले। मूर्तिकार के रूप में भगवान विष्णु ने राजा को बताया कि एक माह की अवधि में मूर्ति तैयार होंगी, लेकिन इसके लिए भगवान विष्णु ने राजा के सामने एक शर्त रखी। यह शर्त थी कि मूर्तियों का निर्माण बंद कमरे में किया जाएगा, यानी बंद कमरे में मूर्ति तैयार होंगी। इस अवधि में कोई भी कक्ष में प्रवेश नहीं करेगा, यानी इस अवधि में कोई भी कक्ष में नहीं आएगा, अन्यथा मूर्ति बनाने का, मूर्ति गढ़ने का यह कार्य अपूर्ण ही रह जाएगा।
राजा ने इस शर्त को सहर्ष स्वीकार किया और मान लिया। लेकिन एक माह की अवधि होने पर राजा ने उत्सुकतावश कक्ष में प्रवेश किया तो वृद्ध कारीगर द्वार खोलकर बाहर आ गया। उस समय मूर्तियां अपूर्ण थीं, यानी मूर्तियों का निर्माण पूर्ण नहीं हो सका था, मूर्तियां आधी अधूरी विकसित थीं। यह सब दैववश हुआ, लिहाजा मूर्तियां यथावत स्थापित होकर पूजित हैं, अर्चित हैं, यानी ऐसी ही मूर्तियों की पूजा अर्चना की जा रही है। यह मूर्तियां भगवान जगन्नाथ, बलभद्र एवं सुभद्रा जी की हैं। इतिहासकारों का मत है कि इस स्थान पर बौद्ध स्तूप था। कभी प्राचीन काल में, अति प्राचीन काल में इस स्थान पर बौद्ध स्तूप था। इस स्तूप पर गौतम बुद्ध का एक दांत था। इसे बाद में कैंडी लंका पहुंचा दिया गया था। इस काल में बौद्ध धर्म को वैष्णव संप्रदाय ने आत्मसात कर लिया था। इसके बाद से ही भगवान जगन्नाथ जी की पूजा अर्चना लोकप्रिय हो गई। यह काल दसवीं शताब्दी का था, ऐसा माना जाता है। उड़ीसा में उस समय सोमवंशी राज चल रहा था। महाराजा रणजीत सिंह ने इस मंदिर को भारी तादाद में स्वर्ण दान किया था, यानी सोने का दान महाराजा रणजीत सिंह ने बड़ी तादाद में किया था इस मंदिर के लिए। करीब चार लाख वर्ग फुट में फैला भगवान जगन्नाथ जी का यह मंदिर, यह परिसर सुंदरता एवं वास्तुशिल्प का विलक्षण आयाम है, यानी यूं कहें कि अति सुंदर दर्शनीय आयाम है, अद्भुत आयाम है। कलिंग शैली में, कलिंग शैली के इस मंदिर की स्थापत्य कला भी अद्भुत है। मंदिर स्थापत्य कला एवं वास्तुशिल्प का सुंदरतम आयाम है। इस मंदिर को देश के भव्य दिव्य स्मारकों में गिना जाता है, माना जाता है। खास यह है कि भगवान जगन्नाथ, बलभद्र एवं सुभद्रा की मूर्तियां रत्न जड़ित हैं। विशेषज्ञों की माने तो जगन्नाथ, भगवान जगन्नाथ जी के इस मंदिर की रसोई भारत की सबसे बड़ी रसोई है। प्रभु का प्रसाद इसी रसोई से आता है। प्रभु को भोग इसी रसोई का प्रसाद लगता है। यानी यूँ कहें कि भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा जी को जो भोग लगता है वह इस रसोई में तैयार होकर आता है। प्रभु का प्रसाद बनाने में 500 रसोइये एवं 300 सहयोगियों की सहायता ली जाती है। यह अपने आप में एक बड़ा उदाहरण है और बड़ा आयाम है कि इतनी बड़ी तादाद में रसोइये रसोई को तैयार करते हैं जब भगवान को भोग लगता है। भगवान जगन्नाथ जी का यह मंदिर दुनिया भर में प्रसिद्ध है, इसकी खास ख्याति है। दुनिया भर के पर्यटक आते हैं, लाखों लाख पर्यटक आते हैं यहाँ दर्शन के लिए और दर्शन कर पुण्य हासिल करते हैं और अपनी मनोकामनाओं की याचना करते हैं, मनोकामनाएँ भगवान के सामने रखते हैं और भगवान जगन्नाथ उनकी मनोकामनाओं को पूरा करते हैं। इस स्थान को श्रद्धा, आस्था और विश्वास का एक अद्भुत आयाम माना जाता है, अद्भुत स्थान माना जाता है। भगवान श्री जगन्नाथ मंदिर पुरी की यात्रा के लिए सभी आवश्यक संसाधन उपलब्ध हैं। देश दुनिया के से कहीं भी भगवान जगन्नाथ जी के दर्शन के लिए पुरी आना हो, उड़ीसा आना हो, तो सभी जगह से संसाधन उपलब्ध हैं। निकटतम एयरपोर्ट भुवनेश्वर है। भुवनेश्वर एयरपोर्ट से पुरी की दूरी करीब 55 किलोमीटर है। निकटतम रेलवे स्टेशन पुरी में ही है, यानी यूँ कहें कि पुरी रेलवे स्टेशन यहाँ का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है, जहाँ यात्री पहुँच सकते हैं। दुनिया के किसी भी कोने से, भारत के किसी भी कोने से यहाँ आ सकते हैं। पुरी रेलवे स्टेशन आकर भगवान जगन्नाथ जी के दर्शन कर सकते हैं। यह रेल मार्ग कोलकाता, नई दिल्ली, गुवाहाटी आदि सभी बड़े शहरों से जुड़ा है। श्रद्धालु, पर्यटक या आस्थावान व्यक्ति सड़क मार्ग से भी पुरी की यात्रा कर सकते हैं, यानी वह सड़क मार्ग से भी भारत के किसी भी कोने से सड़क मार्ग के जरिए पुरी पहुँच सकते हैं और भगवान जगन्नाथ जी के दर्शन कर सकते हैं, पुण्य हासिल कर सकते हैं और अपनी मनोकामनाएँ भगवान जगन्नाथ जी के सामने रख सकते हैं।
आपने इस वीडियो को देखा, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें अवश्य बताएं। वीडियो को शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो, आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आप लाइक करते हैं तो हमारा मोटिवेशन होता है, हमारा प्रोत्साहन होता है। आपने वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.